Boat Bassheads 242 ये एक बजट में काफ़ी अच्छी earphone है। ये 300 टू 400 के रेंज में आती है। इस earphone के साथ कुछ एक्सेसरीज जो आपको मिलती है, आप देख सकते हो। चलिए बात करते हैं वन बाय वन। तो यहाँ आपको 10 mm का ड्राइवर मिलता है, 3.5 mm जैक मिलता है। ये IPX4 rating के साथ आती है, तो हल्के फुल्के वाटर स्प्लैश और डस्ट को ये झेल सकता है। इसको boat स्पोर्ट्स की कैटेगरी में रखा गया है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं earphone की। यहाँ पे earphone में आपको boat का लोगो मिल जाता है। यहाँ सिलिकॉन मटेरियल की दो ईयर हुक दी जाती है, जो earphone को आपके कानों में अच्छी तरीके से होल्ड करता है और ये जिम और स्पोर्ट्स के टाइम आपके कानों से गिरेंगे नहीं। अगर आप क्लोज देखें तो आपको लेफ्ट राइट का इंडिकेटर दिया गया है यहाँ पे। यहाँ माइक में आपको boat का लोगो मिल जाता है। पीछे आपको प्ले पॉज या कॉल रिसीव का बटन मिलता है और वॉल्यूम अप डाउन के लिए दो और बटन मिलता है। आपको 3.5 mm जैक में भी boat का लोगो मिलता है। यहाँ आपको गोल्ड प्लेटेड जैक नहीं दी गई है, जो इस earphone की एक ड्रॉबैक हो सकती है। बात कर लेते हैं वायर की। एक काफ़ी सॉफ्ट सा रबर मटेरियल दिया गया है। यहाँ आपको ब्रेडेड केबल नहीं मिलता है। अगर आप बहुत ज़्यादा रफ यूजेस करते हो तो वायर कटने का चांसेस है, और अगर नॉर्मली आप अच्छे से रखते हो तो साल दो साल ये वायर आपकी अच्छे से टिक जाएगी। वायर डिवाइडर में प्लास्टिक मटेरियल दिया गया है। तो यहाँ आपको 10 mm का ड्राइवर मिलता है। अच्छी bass के साथ आपको एक अच्छी ट्रेबल भी मिलता है और वॉइस क्लैरिटी भी बहुत ही अच्छी है। आपको इस earphone के साथ एक पाउच दिया गया है जिसपे आप earphone को रख के पॉकेट में रख सकते हो या फिर आप कहीं ट्रेवल कर रहे हो तो इस पे लेके जा सकते हो, आपका वायर सेफ रहेगा। आपको दो एक्स्ट्रा पेयर ऑफ ईयरबड्स दिया जाता है, एक ऑलरेडी लगा हुआ है तो आप अपने कान के साइज के अकॉर्डिंग लगा सकते हो। सिलिकॉन मटेरियल है तो काफ़ी सॉफ्ट है। ये earphone वन ईयर वारंटी के साथ आता है। थ्री टू फोर हंड्रेड के earphone पे वन ईयर की वारंटी काफ़ी फेयर डील है। यहाँ एक मैनुअल गाइड दी जाती है जहाँ आप यूजर्स के साथ साथ बोट्स के बाकी प्रोडक्ट को भी देख सकते हो। आईपीएल टीम्स का भी यहाँ प्रमोशन किया गया है। अब बात करते हैं earphone के Sound की। यहाँ Sound आपको कंपैरेटिवली लाउड मिलता है। bass इसके ड्राइवर को जस्टिफाई करता है। bass काफ़ी अच्छी है यहाँ। आप म्यूजिक में बीट और थम्स को फील कर सकते हो। ट्रेबल यहाँ थोड़ा ज़्यादा दिया गया है। वोकल थोड़ा सा क्रंची मिलेगा।
आप म्यूजिक में सारे इंस्ट्रूमेंटल साउंड्स को एंजॉय कर सकते हो। अगर आप फुल वॉल्यूम पे म्यूजिक सुनते हो तो आपको हल्की फुल्की डिस्टोर्शन फील हो सकती है। बाकी मैं कहूँगा एक बैलेंस्ड साउंड है। आपको एक वायर क्लिप भी दिया गया है इस earphone के साथ। इसके ईयर हुक्स आपके कानों से earphone को गिरने नहीं देगी और आप म्यूजिक को लंबे टाइम तक एंजॉय कर सकते हो। मैंने इस earphone पे लंबे टाइम तक म्यूजिक सुना है, यहाँ आपको कोई इरिटेशन या फिर कानों में दर्द फील नहीं होने वाली। एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो earphone के साथ होती है वो है टेंगल। ये earphone आपका Tangled Free नहीं है। हालांकि थोड़ी सी हार्ड मटेरियल है तो आपको बहुत ज़्यादा टेंगल नहीं होने वाली, पर कंप्लीटली Tangled Free नहीं है। बात कर लेते हैं कॉलिंग में माइक कैसी है। तो यहाँ आपको वॉइस काफ़ी क्लियर मिलता है, वॉइस क्रंची मिलता है, तो आपको कॉलिंग में कोई दिक्कत नहीं होने वाली। अगेन यहाँ वॉइस थोड़ा लाउड आपको मिल सकता है। गोल्ड प्लेटेड जैक नहीं दी गई है। ये earphone आपका Tangled Free नहीं है। अगर आप एक बजट earphone में अच्छी वॉइस क्लैरिटी और म्यूजिक एंजॉय करना चाहते हो तो ये earphone आपके लिए एक अच्छी ऑप्शन है। बाकी आप अपने सुझाव और एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कर सकते हो कमेंट बॉक्स में। Thank you.